हेलो गाइस, हमारे पास एक रिएक्टेंट है, माना कि वो R है, उसकी रिएक्शन जब ZnAgHCl से कराई जाती है तो हमें प्रोडक्ट A मिलता है। तो मैं बताना कि ऑप्शन A, B, C और D में से कौन सा राइट होगा। यहाँ पर HCl present है, इससे हमें पता लग रहा है कि जो हमारा Clemmensen reduction है वो कौन से मीडियम में होता है, एसिडिक मीडियम में होगा। और यह जो हमारा पास रिएक्टेंट में OH ग्रुप है वो हमारा यदि रिडक्शन के बाद देखें तो किस में चेंज होना चाहिए। जैसा कि हम देखें OH ग्रुप हमारा बेसिक मीडियम में स्टेबल होता है, पर यहाँ तो हमारे पास क्या है, एसिडिक मीडियम है। तो यानी जो OH ग्रुप है हमारा HCl से रिएक्ट करेगा, यानी जब ऑक्सीजन का लोन पेयर H plus यानी H के हाइब्रिड ऑर्बिटल में अटैक करे तो यहाँ पर हमारे पास H2O बनेगा। जो H2O वो क्या होगा, H2O release होने के बाद यहाँ पर हमारे पास क्या बनेगा, कार्बोकेटायन बनेगा। जो यहाँ पर Cl- था हमारे पास वो क्या करेगा, एक तरह से न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा और ये न्यूक्लियोफाइल हमारे कार्बोकेटायन पर अटैक करेगा और हमारे पास ये क्लोरीन ग्रुप अटैच हो जाएगा। सो हमारे पास अब इसकी रिएक्शन जब ZnAgHCl से कराई जाए तो हम जानते हैं कि ये कार्बोनिल ग्रुप को एक तरह से एल्केन में चेंज कर देता है। सो हमारे पास जो प्रोडक्ट मिलेगा वो कुछ इस तरह का मिलेगा, सो जो कि हमारे ऑप्शन बी से मैच करता है। सो हमारा आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन बी होगा।